तो सबसे पहले कोई भी नंबर 4 से डिवाइट कब होता है जब उस डिजिट के लाश्ट के 2 डिजिट 4 से डिवाइट हो तो 1, 2, 3, 4, 5 को यूज़ करके हमें बताना है कि कितने ऐसे नंबर्स होंगे अब एक बार समझें, last में क्या क्या आना चाहिए कि अगर हमारे ये नंबर डिवाइट हो तो जैसे अगर last में हमारे पास में किया सबसे स्मॉलेश नंबर हो सकता है तो देखिए, 1 से अगर मैं स्टार्ट करता हम तो 12 हो सकता है, 12 होता है, 4 से फिर 13, 14, 15 नहीं हो गया फिर अगर 2 से start होने वाले देखेंगे तो 2 से केवल एक number हो सकता है 24 ठीक है फिर 3 से start होने वाले देखेंगे तो अब 24 के साथ में किसी को डाउट हो सकता है 21, 22, 23, 24, 25 इन में से सिर्फ 24 होगा 3 के साथ में क्या हो सकता है 31, 32, 33, 34, 35 तो उन में से सिर्फ 32 होगा फिर 4 के साथ में क्या होगा 41, 42, 43, 44, 45 तो हमें पता है अगर यहाँ पर 41, 42, 43 तो है नहीं 45 भी डिवाइट नहीं लेकिन 44 डिविजिबल है 5 के साथ में अगर हम देखेंगे तो क्या होगा 51, 52, 53, 54, 55 इसमें भी क्या होगे हमारे पास में only 2 होगे तो indirectly हमारे पास में 1, 2, 3, 4, 5 को यूज करते हैं अगर मैं end में repetition भी consider करूँ तो सिर्फ यह 5 pair बनते हैं अब हर pair के लिए अगर हम देखेंगे first place पे कितनी choices है 5 तो कि repetition allowed है है ना first place पे 5 choices और नहीं भी repetition allowed तो भी first place पे तो 5 choices होगे अब repetition allowed है तो हमने जहां पे जो number use कर लिए है वो भी यहां use कर सकते हैं तो total कितनी होगे हमारे पास में यहां पर भी 5 choices और यहां पर भी 5 choices तो हर case में हमारे पास में कितनी choices है 5 into 5 into 5 which is 125 और उसके बाद यह कितनी choices है हमारे पास में 5 तो होगा 125 into 5 which is equal to 625 तो total numbers कितनी होगे है हमारे पास में 625 so this is the answer for this question